बच्चों, एक बहुत महत्वपूर्ण बात है जो आपके साथ मैं करने जा रहा हूं इस वक्त। NEET 2023 का एग्जामिनेशन हो चुका है, दो बार NEET का एग्जामिनेशन ऑलरेडी हो चुका है, एक स्टेट में दोबारा हुआ, मणिपुर की बात कर रहा हूं, मणिपुर में एग्जामिनेशन दोबारा कंडक्ट कराना पड़ा, उसके पीछे वजह थी, आप सब जानते हैं इस बात को। NEET 2023 के एग्जामिनेशन में आ, वैसे ही जो पिछले साल कर दिया गया था कि दो सेक्शन में क्वेश्चंस आएंगे, सेक्शन ए और सेक्शन बी। सेक्शन ए में क्वेश्चंस जो आते हैं वो कंपलसरी होते हैं, 35 क्वेश्चंस आपको करने ही करने हैं। सेक्शन बी में जो क्वेश्चंस आते हैं उसमें 15 क्वेश्चन रहते हैं, 15 में से 10 करने हैं, इस बात को आप जानते हैं। अब जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में भी एक बात आपके साथ शेयर करी थी, मेरे बहुत से बच्चों ने यह दावा किया कि जो सेक्शन ए के क्वेश्चन थे उसमें कुछ क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस थे, यानी कि वो उन पोर्शंस के क्वेश्चंस थे जो ऑलरेडी एनसीईआरटी से डिलीट हो चुके हैं और NTA की गाइडलाइंस में भी वो पोर्शन बताया गया था कि उनसे क्वेश्चंस नहीं आएंगे, लेकिन उनसे क्वेश्चंस आए। मेरे कुछ स्टूडेंट्स ने इनफैक्ट इस बात को अधिक क्लैरिटी के लिए NTA से पूछा भी था, ठीक है ना, NTA से पूछा भी था कि जो ओमिटेड पोर्शन है क्या उसमें से क्वेश्चन आएंगे, तो उनकी तरफ से जो जवाब आया था वो था कि सेक्शन बी में आ सकते हैं जहां पर ऑप्शनल क्वेश्चंस हैं, ठीक है। ये इसलिए भी किया गया था कि इस NEET एग्जामिनेशन में एक यूनिफॉर्मिटी बनी रहे अक्रॉस द कंट्री, क्योंकि कुछ बोर्ड्स के करिकुलम थोड़ा सा डिफरेंट थे एनसीईआरटी से और इसकी वजह से दिक्कत आ रही थी। हालांकि अब लगभग इक्वलाइज हो चुका है, लेकिन फिर भी बच्चों का कहना था कि क्वेश्चंस आउट ऑफ सिलेबस आए हैं। खैर, मैंने उन बच्चों को समझाया कि भाई आपको सारे के सारे ऑप्शंस देखने थे और उसमें से अगर कोई भी टॉपिक रिलेटेड था तो आपको पढ़ना चाहिए था। इनफैक्ट मैंने खुद पढ़ाया है पूरा का पूरा टॉपिक, पूरा का पूरा सिलेबस, जो पोर्शन ऑलरेडी डिलीट हो चुका है वो भी पढ़ाया, बट फिर भी कंट्री के बहुत से बच्चे जो इस बात से अवगत नहीं थे, उनके स्कूल में नहीं पढ़ाया गया और उन्होंने नहीं पढ़ा। आज टाइम्स ऑफ इंडिया में उसी बात को प्रमाणित करती हुई एक न्यूज आई है, तो इसी पर चर्चा मैं करने जा रहा हूं। टाइम्स ऑफ इंडिया के नागपुर एडिशन से आज की डेट में 8 जून 2023 को यह न्यूज छपी है, NEET aspirant seek second attempt cite invalid question. इसका मतलब सिर्फ थोड़े ग्रुप ऑफ स्टूडेंट को यह प्रॉब्लम नहीं हुई है, अक्रॉस द कंट्री काफी बच्चों को यह समस्या आई है। सो टाइम्स ऑफ इंडिया कह रहा है, Many candidates who appeared for the NEET examination last month are seeking second attempt, claiming lot of mandatory question were from deleted chapters. Students from different part of the country reached out to Times of India and shared a letter they had written to NTA. NTA को कोई चिट्ठी भी लिखी गई है।
तो बच्चों मैं यहां पर यही कहना चाहूंगा, जिन बच्चों को भी ऐसा लगा और जिनको ऐसा लगा कि भाई उन्होंने वो टॉपिक नहीं पढ़ा था चूंकि वो डिलीटेड था और NTA ने किया था, तो मैं उन बच्चों से कहूंगा कि बच्चों घबराइए नहीं, NTA को अपडेट कर दिया है बच्चों ने, कंट्री के लीडिंग न्यूज़पेपर में भी ये बात आ चुकी है, तो ऐसा नहीं है कि NTA को पता नहीं है। And I request also to the authorities कि बच्चों के भविष्य को देखते हुए जो उचित एक वो हो, प्लान हो, उसको बच्चों के साथ शेयर करें और एक्शन लें इसके विरुद्ध, ठीक है ना, ताकि बच्चों का साल बर्बाद ना हो और बच्चों को किसी तरह का नुकसान ना उठाना पड़े। फिर मेरा ये मानना है कि कोई भी एग्जामिनेशन होता है उसमें पारदर्शिता होनी ही चाहिए, ट्रांसपेरेंसी शुड बी देयर, ठीक है। ये मैं सिर्फ इसलिए कह रहा हूं कि उन बच्चों ने नहीं पढ़ा, हालांकि मैं शुरू से बच्चों से कहता हूं कि भाई टोटल टॉपिक पढ़िए, ये कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन है, इसमें आपका नॉलेज का एज थोड़ा अधिक होना ही चाहिए, ठीक है ना। तो ये बात वहां पर आई। Students, uh, spoke to Times of India in the information bulletin of news NEET UG 23 page number 14. It has been clearly mentioned that portions from rationalized syllabus would only be asked in section B. ये NTA ने क्लैरिफाई किया, which give options to the candidate to select answer. Student added that despite this, portion from rationalized syllabus were included in section A. And the portion is very large, approximate 35% of the entire syllabus. इस न्यूज को आप लोग भी पढ़िएगा, ये पूरी डिटेल्ड न्यूज छपी हुई है टाइम्स ऑफ इंडिया के आज के नागपुर एडिशन की है। यहां पर मैं सिर्फ एक बात कहना चाहूंगा कि अथॉरिटीज को इस बात का संज्ञान लेना चाहिए कि क्या वाकई में ऐसा हुआ है और बच्चों को इस बात का स्पष्टीकरण उनको देना चाहिए या उचित कदम उठाने चाहिए, ठीक है। My best wishes with all my students, और मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोगों के साथ न्याय ही होगा, घबराने की जरूरत नहीं है। ऑल द बेस्ट बच्चों।